महाराज चटायू, नागों को संदेह है कि आपने नागराज पंचपन का अभारण किया है। यदि आपकी अनुमती हो, तो उनके प्रतिनिधी स्वायम यहां आकर देख लें कि नागराज पंचपन यहां नहीं है। उनकी सेना हमारी सीमा के पार खड़ी है। उनके प्रतिनिधी को हम अपने राज में नहीं आने देंगे। असंबव है यही। मेरे विचार से हमें आम सहमती के आधार पर निर्णे लेना चाहिए। महाराज, राज की सुरक्षा सुनिश्यत करने का सेना पती को अधिकार होता है। इसमें आम सहमती की कोई अवश्यक्ता नहीं है। बात चित्र के तुझे। अपनी सुविधा अनुसार, कभी आप आम समीती की बात करते हैं, तो कभी राज भक्ती की। परन्तु अब ऐसा नहीं होगा। परिस्तिती चाहे जैसी भी हो, पर नियम एक ही रहेंगे। इस निर्णे को लेने का अधिकार, हम गरुल राज के सभी नागरिकों के पास होगा। मुझे हनुमान पर विश्वास है, मैं हनुमान के प्रस्ताव से सहमत हूँ। मैं भी हनुमान से सहमत हूँ। करूडों और नागों के बीच, जिस शांति के सवपन को सत्य बनाने के लिए तुमने इतना अधक परिश्रम किया था पंचभन। वो कल सदैयो के लिए रक्त रंजित लानिमा में विलीन हो जाएगा। सूर्योदय की प्रतीक्षकरों पंचभन। युद्ध के दूद अपनी यात्रा प्रारंभ कर चुके हैं। कल प्राता हमारा प्रयोजन सिद्ध होगा। गरुरों का सर्वनाश होगा। और दिव्य बंक हमारा होगा। गरुण और नाग एक ही वंश की उत्पत्ती हैं मेखासुर। ये युद्ध अनवश्यक है। एक ही वंश की उत्पत्ती हैं तो सदैयव हमारे साथ भेदभाव क्यों किया जाता है। सागर मन्थन से प्राप्त हुए अमूल्य रत्तों से हमें क्यों वंचित रखा गया। थोड़े से विश्क अतिरिक्त क्या प्राप्त हुआ हमें। मैं मेखासुर वो अधिकार दिलाऊंगा नागों को जो तुम वासुकी और अनंत नाग नहीं दिला पाए। यह जो तुम कर रहे हो अनुचित है मेखासुर। संसार विजय की जैगोश करते समय उचित अनुचित का विचार नहीं करता पंचफन। मेखासुर नागों को सर्व शक्तिमान बनाएगा। तुम्हारी पराजय होगी मेखासुर। पुरे की सदय वहार होती है। तुम सद्य कहते हो पंचफन। उन घिनित गिद्धों के अवश्य पराजय होगी। मैं और कालनेवी अवश्य सफल होगे। आज की रात्रीन की आकरी रात्री होगी। और कल तुम्हारे मित्र जटायू की मृत्यू के पश्चात तुम्हे भी प्राणों से मुक्त कर दिया जाएगा। अब कोई तुम्हारे मित्र गरुडो और तुम्हारी रक्षा नहीं कर सकता। हनुमान करेगा रक्षा। हनुमान को सफलता नहीं मिलेगी। गरुडों का संहार होगा व्रत्यू के पूर वो यही चितकार लगाएंगे चीक चीक कर प्रलाप करेंगे हनुमान ने हमारे साथ विश्वास घात किया है हनुमान ने हमारे साथ विश्वास घात किया है इतना बड़ा शड़ेंट रचा गया है हनुमान को समय रहते ये सब क्यात नहीं हुआ तो अनर्थ हो जाएगा मित्र हनुमान मित्र हनुमान अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ए युद्ध टल जाएगा मैंने अपना धर्म निभाया है अनुमान मैं आपका आभारी हूँ आपने पुना हमारी रक्षा की है परन्तु मैं महराज नाकफन की सुरक्षा के लिए चिंतित हूँ मैं आशा करता हूँ कि कल सुबह तक नाक प्रतिनिधी को सत्तिका ज्यात हो जाएगा और उसके पस्चात हम सब मिलकर नाक पंचफन को ढूणने का प्रयास करेंगे जी महराज अनुमान आज आप हमारे विश्राम ग्रेह में विश्राम कीजी कल का सूर्य शांती की एक नई किरण लेकर आएगा युद्ध के बादल शांती की लहर से कम हो रहे हैं अनुमान सुगरीद केसरी ने हमारे निमंत्रण का कोई उत्तर नहीं दिया भाईया हमने दूद भेजा है वो पहुँच रहा होगा मैं चाहता हूँ कि केसरी को ये ग्यात हो जाए कि महानतम वाली अब किश्किंदा के महराज बन गए है किंतु भाईया ये किंतु परंतु तरस्ता आगया हूँ मैं इस किंतु परंतु से यदि केसरी ने स्वयम यहां आकर मेरा अभिनंदन नहीं किया तो मैं ये बल पूर्वक भी कर सकता हूँ इस सभा में भाग लेने के लिए आप सब आमंत्रित हैं महराज बाली महराज वाली दूत शीगर बताओ मित्र रिक्षराज सा कुशलतो है युवराज वाली ने स्वयम को महराज की उपादी से संभोधित क्यों किया महराज केसरी प्रणाम महराज प्रणाम राज प्रवजी प्रणाम महराज केसरी जी किशकिंधा में दुर्भाग्य पूर्ण घटना घटित हुई है युवराज ने अपने पिता महराज को सिंगहासन से उदार कर उनके सिंगहासन पर स्वयम आसीन हो गये हैं हम बड़ी कटनाईयों से अपने प्राण बचा कर वहां से निकले हैं जी महराज केसरी जी अब किशकिंधा के राज सिंगहासन पर महराज वाली विराजमान हैं उन्होंने बन के समस्त राजाओं की सभा का आयोजन किया है उसके लिए आपको भी साधर आमंत्रित किया है युवराज वाली से कहना मैं उनके आमंत्रन पर विचार करूंगा और उस पर अपनी सहमती अत्वा आ सहमती से अवगत करवा दूगा ठीक है महराज मेरे मित्र मेरी प्रतीक्षा कर रहे होंगे यदि शीग रही ये युद रुख गया तो मैं शीग रही सुमेरू लोट जाओंगा और अपने मित्रों से मिलूंगा तुम भी मेरे साथ चलना मैं अवश्य चलूंगा भाया हनुमान झाल कि नागों को अपने समी अन्य नागों की उपस्थिती का आभास हो जाता है नागों की प्रतिनिधियों को तो कल प्राता यहां आना था परन्तु मुझे ऐसा क्यों प्रतीत हो रहा है कि कुछ नाग यहीं मेरे समी गरुण राजी के भीतर है कितनी कठी नाईयों से मित्र हनुमान ने शांती प्रस्थापित की है यदि अन्य नाग यहां नहीं है और मैंने केवल संशे के आधार पर किसी को भी सचेत कर दिया तो गरुण शांती का प्रस्ताव ठुकरा देंगे कि नहीं नहीं मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा मुझे स्वयम जाकर देखना चाहिए यदि अन्य नाग यहां है तो मुझे उन्हें अनुरोद कर यहां से लोटाना होगा मित्र हनुमान मित्र हनुमान हम नागों को वटवरिक्ष के फलों का स्वात अत्यांत प्रिय होता है उसका अनूठा अनन उसके समीब जाकर ही प्राप्त होता है तो मेरी इच्छा हो रही है कि मैं मेरा कुछ समय बाहर वटवरिक्ष के पास व्यतीत करूं यदि आपकी अनुमती होता मैं हुआ हुआ पूशन समीर के वट प्रिक्ष तक गया था अभी तक लौटा क्यों नहीं यह बाली का जाल है महाराज केश्री मैं इसलिए शीगरी आपको चेतावनी देने के लिए यहां पर चला आया कि आप बाली का निमंतरन स्विकार ना करें महाराज महाराज उसकी योजना है कि वो अपनी सभा में समस्त राजाओं को बुला कर उन्हें कारागार में डाल देगा और फिर स्वयम को महानायक घौशित करके अपनी प्रभुता स्थापित कर देगा महाराज मित्र रिक्षराज मेरे दुख एवं सुख के साती हैं वो मेरी विपत्ती में सदय मेरी ढाल बन कर खड़े रहे जब काल्दे मेरे प्राण हर कर ले गए थे तो वो मेरी एवं मेरे परिवार की सहायता के लिए दोड़े चले आये थे आज उनके संकट का समाचार सुनकर मेरा हिर्दर दिर्वित हो रहा है कुछ भी हो उनकी विपत्ती के समय पर उनकी उनकी सहायता के लिए मैं अवश्य जाओंगा परंतु महराज केसिरी जी वाली की महत्वा कांक्षा ने उसे अंधा गर दिया है वो सकता है वो आपको भी शती पहुँचा दे महराज महराज वाली मेरे पुत्र के समान है वो सुयम मेरे पुत्र हनुमान के समान है यदि पुत्र मार्ग भटक जाए तो उसे उचित अनुचित पत का ग्यात कराना हमारा करता भी है वो अवश्य मान जाएगा, वो मेरी बात मान कर अपने पिता रिक्षराज को कारा ग्रह से मुक्त करते गा नहीँ महराज वाली के दम्व ने उसके विवेक को हर लिया है वो किसी की कुछ नहीं सुनेगा तब मुझे वाली से युद्ध करके अपने मित्र रिक्षराज को मुक्त कराना ही होगा नहीं स्वाली आप जानकर संकट के मुक्त में प्रवेश्ट मत कीजिए हनुमान भी गरुड राज्ये गया हुआ है आपको हनुमान के लौट कराने की प्रतिक्षा करनी चाहिए तब तक बहुत देर हो जाएगी अंजना हनुमान के लौटने पर उसे किशकिंदा भेज देना मेरे मित्र रिक्षराज और उसके दोनों पुत्र वाली और सुग्री पर भेंकर संकट चाया हुआ है वाली में अनेकों सद्गुण हैं वो वश्य किसी के तुष्प्रभाव से प्रभावित है मैंने विलम किया तो ना जाने वहां क्या अनर्थ हो जाएगा तुम चिंता मत करो मुझे विश्वास है वाली मेरी बात मान जाएगा किश्किंदा के लिए मेरे प्रस्थान की शीक्र विवस्था की जाए पोशन समीब के वट वरिक्ष तक गया था अभी तक लौटा क्यों नहीं हनुमान भैया मैंने एक भयावा दूस्वपन देखा रक्त पात जन संगार मृत सैनिको से पटी रण भूमी जिसकी कल्पना ही इतनी डरावनी है वो प्रत्यक्ष में कितना भयावा होता होगा नागों और गरुणों का युद्ध टल जाएगा ना मित्र जितान तक युद्ध तो सदे विनाशकारी ही होता है परन्तु तुम चिंता मत करो हमने अथक परेश्राम करके शांती के जो बीच बोई है वो अवश्य अंकोरे थोंगे कल नाग प्रतीनितियों के समाक्ष सत्य प्रमानित हो जाएगा कि नाग राज पंचपन करुण राच्य में नहीं है तब इस युद्ध का कोई कारण शेश नहीं रहेगा यह कैसी द्वानी थी तुम्हें नहीं सुनाई थी नहीं तो मुझे तो कुछ सुनाई नहीं दिया यह द्वानी मेरा ब्रह्म था या किसी भावी अनिष्ट का संकेर चिंदा करना तो हनुमान के स्वभाव के विप्रीत है तब भी मेरा रिदय इतना व्याकुल क्यूं है आपने तो मुझे आश्वस्त कर दिया हनुमान भाईया और स्वेम इतने अधीर हो रहे हैं कि मैं भूशन को लेकर आशंकित हूं बाहर जाकर देखता हूं वह कहां रहे गया रुकिये अनुमान भाईया मैं भी आपके साथ चलता हूं सुगरीव क्या किसी राजा ने मेरा निमंत्रन सुविकार किया अभी हमें किसी का उत्तर प्राप नहीं हुआ है इसका अर्थ ये तु नहीं कि वो मेरे महानतम वाली महराज वाली के आदेश की अवमानना करेंगे कोई बात नहीं बेस्वेच्छा से नहीं आएंगे तो महानतम वाली उन्हें बल पूरवक यहां ले आएगा मेत्र भोशन कहां हो तुम भोशन कहां हो महत्र महत्र भोशन तुम कहां हो किदर हो तुम भोशन जर दीची ओर आगा है चलो इसे कहीं और सपादे महत्र भोशन कहां हो तुम किदर हो तुम मेत्र भूशन भूशन कहा हो तुम मेत्र भूशन मेत्र भूशन कहा हो भाईया हनुमान आपको ये ध्वानी सुनाई दी नहीं तो हाँ संभाव हो सकता है कि भूशन मेत्र भूशन मेत्र भूशन अब तुम्हें डूण रहा है कहा हो वो ने की हनुमान भाईया वो आकरिती वो तो तुम्हारे मन का बैय है बस चाड़िया ही तो हिल रही है चलो जा कर देखते हैं कि अब वहां पर तो कोई भी नहीं है अब हाँ चलो उस तरब जा कर देखते हैं हौँ अब हाँ कर दो कर दो कर दो for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos झालोजोजोजोजोजोजों